हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? एक बार फिर से स्वागत है आप सभी लोगों का आप सभी के अपने चैनल सपोर्टिंग ऑफ Pharmacy में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप लोगों को नई बीमारी और नई दवाइयों के बारे में बताने वाला हूं। आज के इस वीडियो में आप सभी लोगों को बताने वाला हूं, अगर किसी का गला बैठ जाता है, वो सही से बोल नहीं पाते हैं, बोलने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रहा है, तो उसको ठीक करने के लिए कौन कौन सी दवाइयाँ दिया जाता है, पूरा का पूरा डिटेल नॉलेज आप लोगों को देने वाला हूँ। और ये एक ऐसी बीमारी है जो कि खतरनाक है, जो कि आमतौर पर लोगों को देखा जाता है। ये गला बैठना, बोल ना पाना, ये क्यों होता है, ये होने का क्या कारण होता है, होने पर क्या-क्या प्रॉब्लम होते हैं, सारी की सारी बात आप लोगों को यहाँ पर बताने वाला हूँ। दोस्तों, अगर आप मेडिकल के प्रैक्टिस करने वाले छात्र हैं तो आज का वीडियो बहुत महत्वपूर्ण है आप सभी लोगों के लिए, क्योंकि इस तरह के पेशेंट आप सभी लोगों को हमेशा देखने को मिलेंगे और हमेशा आपके पास आएंगे, तो इसकी जानकारी आप सभी लोगों को रहना चाहिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना देर के। लेकिन स्टार्ट करने से पहले एक महत्वपूर्ण सूचना यह है कि सपोर्टिंग ऑफ Pharmacy के इस चैनल पर यह वीडियो बनाया जाता है केवल मेडिकल छात्रों के नॉलेज के लिए, कोई भी दवा अपने से ना इस्तेमाल करें बिना डॉक्टर के सलाह के। दोस्तों, सबसे पहली बात करते हैं कि यो अगर ये किसी का गला बैठ जाता है तो इसको हम लोग बोलते हैं हॉर्सनेस ऑफ वॉइस, जिसको शुद्ध हिंदी भाषा में लोग कहते हैं कि गला बैठ गया है, सही से बोल नहीं पा रहे हैं, जिसको इंग्लिश भाषा में कहा जाता है हॉर्सनेस ऑफ वॉइस। तो सबसे पहली बात यहाँ पर यह है कि आखिरकार ये जो हॉर्सनेस ऑफ वॉइस है, जो गला बैठ जाता है, ये होता क्या है। दोस्तों, हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषा में लिखा गया है, परेशान होने की आपको जरूरत नहीं। हॉर्सनेस ऑफ वॉइस, गला बैठना एक ऐसा कंडीशन होता है जिसमें जो हमारा आवाज़ का पिच होता है वो बदल जाता है। क्वालिटी ऑफ वॉइस, जैसे हम बोलते हैं नॉर्मली, वो हमारा नॉर्मली वॉइस का जो क्वालिटी होता है वो बदल जाता है। जो हमारा बोलने वाला साउंड होता है, जैसे हम यहाँ पर इतना तेज़ी से बोल रहे हैं, वो साउंड जो होता है एकदम कमज़ोर हो जाता है, उतना तेज़ी से हम बोल नहीं पाते हैं, एकदम स्क्रैची या फिर हस्की, मतलब हिलता डुलता आवाज़, एकदम धीरे धीरे आवाज़ निकलेगा। इस तरह के पेशेंट को बोलते हैं कि उनका गला बैठ गया है। शुद्ध हिंदी भाषा में समझिए, गला बैठना एक ऐसी स्थिति होती है जिसमें जो हमारा आवाज़ का पिच होता है, जो गुणवत्ता होता है, उसमें परिवर्तन हो जाता है। आवाज़ हमारा एकदम कमज़ोर हो जाता है, आवाज़ एकदम फंस फंस के निकलता है, धीरे धीरे निकलता है, जिसको हम लोग कर्कश बोलते हैं। इस तरह से आवाज़ निकलने लगता है और इस तरह के पेशेंट को बोलते हैं कि उनका गला बैठ गया है। तो अगर किसी का गला बैठ जाता है तो गला बैठता क्यों है, गला बैठने पर क्या-क्या प्रॉब्लम देखे जाते हैं, ये सारी की सारी बात बता दिया हूँ। मेन मुद्दा यहाँ पर ये आता है कि लोगों का जब गला बैठ जाता है, बोलने में प्रॉब्लम होता है, तो ये गला बैठने का मेन कारण क्या होता है, सबसे पहले ये कारण आप लोग जान लीजिए और फिर मेडिसिन के बारे में आपको बताऊंगा। दोस्तों, गला बैठने का क्या कारण होता है, चलिए उसको जानते हैं। अगर किसी का गला बैठ जाता है तो गला बैठने का जो मेन कारण होता है, सर्दी जुकाम के कारण लोगों का गला बैठ जाता है। और इस समय पर सर्दी का मौसम आ रहा है, इस समय पर ज़्यादातर लोगों का गला बैठ जाता है, बोलने में प्रॉब्लम होता है। इसीलिए मैंने सोचा आप लोगों को इसके बारे में पूरा बता देता हूँ डिटेल, क्योंकि सर्दी के मौसम में ज़्यादातर इस तरह के पेशेंट आते रहते हैं और इसके बारे में आपको जानकारी भी पूरा रहना चाहिए। तो सबसे पहली बात, सर्दी जुकाम में भी देखा जाता है कि लोगों का गला बैठ जाता है। जो लोग बहुत ज़्यादा तीखा चीज़ खाते हैं, मसालेदार चीज़ खाते हैं, उनका भी देखा जाता है कि गला बैठ जाता है। जो लोग बहुत तेज़ी से बोलते हैं उनका भी देखा जाता है गला बैठ जाना, जिसको बोला जाता है स्पीकिंग लाउडर।
एग्जाम्पल आपको दे दूं, एक एक एग्जाम्पल आपको दे देता हूं। जैसे मान लीजिए जब इलेक्शन का टाइम आता है तो लोग सबका प्रचार करते हैं, माइक भी नहीं है तब भी लोग चिल्ला चिल्ला के इतना ज़्यादा प्रचार कर देते हैं कि दूसरे दिन उनका जो गला होता है इतना बैठ जाता है कि जो नॉर्मल वर्ड में बोल रहे थे, नॉर्मल साउंड में जो बोल रहे थे, उतना भी वो नहीं बोल पाएंगे। कि जितना हम नॉर्मली धीरे धीरे बोलते हैं वो उतना भी नहीं बोल पाएंगे, क्योंकि उसके पहले वाले दिन उन्होंने प्रचार में इतना तेज तेज से बोल दिए हैं कि उनका गला खराब हो गया है, गला एकदम बैठ जाता है। समझ गए? तो ये भी एक कारण होता है कि अगर तेज़ी से बोलेंगे बहुत ज़्यादा तब भी आपका गला बैठ जाएगा। न्यूरो फैक्टर के कारण भी देखा जाता है कि गला बैठ जाना। जो लोग बहुत ज़्यादा स्मोकिंग करते हैं, इस तरह के लोगों में भी देखा जाता है कि उनका गला बैठ जाता है। जो लोग ठंडी चीज़ें ज़्यादा पीते हैं, जैसे कि ठंडा पानी पी लेंगे, सर्दी का मौसम है, ठंडी पानी ज़्यादा पी लिए हैं, कोल्ड ड्रिंक पी लेते हैं, कोई भी अनदर प्रोडक्ट आइसक्रीम खा लेते हैं, तो उनका गला बैठ जाएगा। तो ज़्यादा ठंडी चीज़ भी नहीं पीना चाहिए, खाना चाहिए। ज़्यादा स्मोकिंग नहीं करना चाहिए, स्मोकिंग तो बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए, ज़्यादा की बात ही छोड़ें, बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए, क्योंकि इससे बहुत ज़्यादा हानिकारक होता है। ये सारे के सारे दोस्तों कारण होते हैं। सोचा आप लोगों को थोड़ा सा इसको डिटेल बता देता हूँ, क्योंकि अगर आपको कारण पता चल जाएगा तो अगर आपके पास कोई पेशेंट आता है, कहता है गला बैठ गया है, तो गला क्यों बैठा है, कहीं तो आपको सर्दी जुकाम तो नहीं ना है, या फिर आपने कहीं मसालेदार प्रोडक्ट तीखा चीज़ तो नहीं ना खाया है, या फिर आपने किसी का प्रचार तो नहीं ना किया है चिल्ला चिल्ला करके, या फिर कोई न्यूरो फैक्टर तो नहीं ना है, या फिर आपने ज़्यादा स्मोकिंग तो नहीं ना करते हैं आप, या फिर आपने कोई ड्रिंकिंग मतलब ठंडा पानी ज़्यादा तो नहीं ना पी लिए हैं। ये सारे क्वेश्चन आप उस पेशेंट से पूछ सकते हैं। अगर इनमें से कोई भी कारण वो बता देते हैं तो आप तुरंत समझ जाएंगे कि हाँ यही मेन कारण है, इसकी वजह से इनका गला बैठा हुआ है। समझ गए? इसीलिए कारण को जानना बहुत ही ज़रूरी होता है, क्योंकि आप लोग परेशान हो जाते हैं कि कारण क्यों बताते हैं, इलाज क्यों, लक्षण क्यों बताते हैं, लेकिन यही कारण और यही लक्षण को देख करके दवाइयों को दिया जाता है। और आप मेडिकल के छात्र हैं तो ज़रूर आपको ये जानना चाहिए, इसमें आपको बोर नहीं होना चाहिए कि मैं इतनी देर से आप लोगों को क्या बता रहा हूँ कि आप बोर हो रहे हैं। ये कोई अलग चीज़ नहीं बता रहा हूँ, इसी ही बीमारी के बारे में बता रहा हूँ। चलिए आप जान लेते हैं कि अगर किसी का गला बैठ जाता है तो गला बैठने पर क्या-क्या लक्षण देखे जाते हैं और फिर उस हिसाब से दवाइयों को बताना स्टार्ट करेंगे। दोस्तों अगर किसी का गला बैठ जाता है तो उसमें देखा जाता है स्वॉलोइंग डिफिकल्ट, मतलब खाना खाने में दिक्कत होगा, खाना को निगलने में दिक्कत होता है, ये सारे प्रॉब्लम देखे जाते हैं। लंप इन नेक, मतलब गले में जैसे लगेगा कि गांठ जैसा बना हुआ है, गांठ जैसा बना हुआ है, और जब हम कोई चीज़ खाएंगे, कोई चीज़ निकलेंगे तो एकदम रगड़ता हुआ जाएगा, बहुत ज़्यादा दर्द होता है, ये भी प्रॉब्लम देखा जाएगा। बहुत ज़्यादा कफ बन जाता है, ब्रीदिंग प्रॉब्लम। अब बताइए अगर किसी को कफ बहुत ज़्यादा बन गया है, नाक को एकदम जाम हो गया है, तो क्या सांस लेने में दिक्कत होगा कि नहीं होगा? बिल्कुल होगा, तो ये भी प्रॉब्लम देखा जाता है। थ्रोट पेन भी देखा जाता है, गले में दर्द होना देखा जाता है। डिफिकल्टीज इन स्पीकिंग, मतलब अगर किसी का गला बैठ गया है, वो सही से बोल नहीं पा रहा है, तो क्या बोलने में दिक्कत होगा कि नहीं?
बिल्कुल होगा, बोलने में भी दिक्कत होगा। तो ये सारे के सारे लक्षण होते हैं और इन्हीं लक्षणों को देखते हुए हमें पता चल जाता है कि हाँ, इस पेशेंट का गला बैठ गया है। अब आता है मेन मुद्दा कि अगर किसी का गला बैठ जाता है तो उसको ठीक करने के लिए कौन-कौन सी दवाइयाँ दिया जाता है। अभी तक तो हम लोग कॉमन बातें कर रही थी, लेकिन ये कॉमन बातें नहीं हैं। आप लोगों को बताए हैं हार्शनेस ऑफ वॉइस मतलब गला बैठने में गला बैठता क्या है, हार्शनेस ऑफ वॉइस जो होता है, जिसको हम लोग बोलते हैं हार्शनेस ऑफ वॉइस को बोलते हैं गला बैठना। तो ये गला बैठना होता क्या है, गला बैठने का क्या कारण होता है और गला बैठने पर क्या-क्या लक्षण देखे जाते हैं, तीन बात बता दिया हूं। जितने लोग यहां पर देख रहे हैं सभी लोगों को ये बात समझ में आ गया होगा। अब इसको ठीक करने के लिए इसका क्या इलाज होता है, चलिए लास्ट पॉइंट अब आपको मेडिसिन के बारे में बताने जा रहे हैं। दोस्तों इलाज की बात करें तो सबसे पहला जो मेडिसिन है वो है एम्पीसिलिन एंड क्लोक्सासिलिन कैप्सूल। दोस्तों इसी तरह से मैं आप सभी लोगों के लिए एक बुक बनाया हूं, जिस बुक का नाम है A to Z medicine book. ये जो दोस्तों बुक है ये टोटल 600 पेज का है, जिसमें आप लोगों को टोटल 46 चैप्टर मिल जाएंगे और साथ ही साथ आप लोगों को फ्री में पूरे बुक का 46 वीडियो लेक्चर भी मिल जाएगा हर एक चैप्टर का, जिसकी आप लोगों को मिल जाएगा मात्र चार सौ निन्यानवे रुपये। ये बुक आप लोगों को पीडीएफ के फॉर्मेट में व्हाट्सअप पर मिलेगा, जो कि आप कैसे लेंगे, इसी वीडियो के कमेंट बॉक्स में जाएंगे, वहां पर एक लिंक मिल जाएगा। जब आप उस लिंक पर क्लिक करेंगे तो डायरेक्ट आप व्हाट्सएप पर पहुंचेंगे। उसी नंबर पर आपको पेमेंट करना है, वहीं पर आपको बुक और पूरे बुक का वीडियो लेक्चर भी मिल जाएगा। जो लोग लेना चाहते हैं ले सकते हैं, जो लोग प्रैक्टिस करने वाले छात्र हैं जरूर इस बुक को परचेज करें, जिसमें हजारों प्रकार की दवाइयों का नॉलेज आपको मिल जाएगा। जो कि मेगापिन के नाम से ये कैप्सूल फेमस होता है। ये मेगापिन के नाम से फेमस होता है, जो कि ये कॉम्बिनेशन वाला मेडिसिन होता है, जो कि दो चीज़ मिलकर के बना होता है। क्या क्या मिला रहता है इसमें? मिला होता है एम्पीसिलिन एंड क्लोक्सासिलिन कैप्सूल, जो कि ढाई ढाई सौ एम जी का ये होता है। अगर हम बात करें ये दवा क्या होता है, ये दोस्तों जो मेगापिन मेडिसिन होता है ये एक प्रकार का एंटीबायोटिक मेडिसिन होता है, जिनका काम होता है बैक्टीरियल इन्फेक्शन को किल करना। समझ गए आप लोग? मेगापिन ये एक प्रकार का एंटीबायोटिक मेडिसिन है। अगर इनकी डोज के बारे में बात करें तो according to the patient condition एक एक कैप्सूल दिन भर में टीडीएस लिया जाता है, वो भी खाना खाने के बाद। टीडीएस का मतलब होता है दिन भर में इसको तीन बार लिया जाता है, एक एक कैप्सूल, वो भी खाना खाने के बाद इसको लिया जाता है। समझ गए आप लोग? कुछ और भी दवाइयाँ होता है, अगर किसी का गला बैठ जाता है वो भी यूजफुल होता है, जैसे कि diclofenac टैबलेट। diclofenac टैबलेट का काम क्या होता है? अब आप कहेंगे diclofenac कहाँ पर लिखा गया? ये दोस्तों जो है यहाँ पर लिखा गया है diclofenac. समझ गए आप लोग? वोल्टेरान रेटार्ड के नाम से फेमस होता है, इसका कंपोजिशन होता है diclofenac. इनका काम क्या होता है? ये एक प्रकार के पेन किलर मेडिसिन होते हैं, जिसका काम क्या होता है, ये दर्द को ठीक करने के लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल होता है। अगर किसी का गला बैठ गया है, बोलने में दिक्कत हो रहा है, कोई भी चीज़ खा रहे हैं, कोई भी चीज़ निगल रहे हैं तो बहुत तेज़ी से दर्द हो रहा है गले में, तो उस दर्द को ठीक करने के लिए, थ्रोट पेन को ठीक करने के लिए वोल्टेरान रेटार्ड टैबलेट का इस्तेमाल किया जाता है। अगर इनके डोज के बारे में बात करें तो according to the patient condition दिन भर में एक एक टैबलेट दो बार दिया जाता है, वो भी आफ्टर मील, मतलब इसको खाना खाने के बाद दिया जाता है। एक टैबलेट सुबह ले लेना है, एक टैबलेट शाम को ले लेना है, वो भी खाना खाने के बाद ये टैबलेट को लिया जाता है, जो कि एक प्रकार का यह पेन किलर मेडिसिन होता है, दर्द को ठीक करने वाली दवाइयाँ होता है वोल्टेरान रेटार्ड टैबलेट। समझ गए आप लोग। कुछ और भी दवाइयाँ होता है, जैसे कि अगर बात करें डेक्सोमेथासोन टैबलेट। दोस्तों डेक्सोमेथासोन जो टैबलेट होता है, जो कि डेक्सोना के नाम से ज़्यादातर फेमस होता है, ये एक प्रकार का स्टेरॉइडल मेडिसिन होता है। और स्टेरॉइडल मेडिसिन को कभी भी आप अपने से मत इस्तेमाल करना बिना डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन को। डॉक्टर जब आपके पर्ची में इस दवा को लिखते हैं तभी आप इस दवा का इस्तेमाल करना। डेक्सोमेथासोन मेडिसिन के डोज के बारे में बात करें तो according to the patient condition doctor लोग इसको एक एक टैबलेट दिन भर में दो से तीन बार देते हैं और इसको खाना खाने के बाद ही खाया जाता है। अब आप कहेंगे कहाँ पे है ये मेडिसिन, तो देखिए ये है डेक्सोमेथासोन टैबलेट, जो कि डेकोडोन के नाम से फेमस होता है। समझ गए आप लोग किस नाम से फेमस होता है? डेकोडोन के नाम से फेमस होता है। Decdon, D E C D A N, Decdon के नाम से फेमस होता है, जो कि एक प्रकार का इंडियन फार्माकोपिया का ये मेडिसिन होता है। अगर हम बात करें कि ये कितने एम जी का मेडिसिन है तो 0.5 एम जी का ये मेडिसिन है डेक्सोमेथासोन, जो कि एक प्रकार का स्टेरॉइडल मेडिसिन है। And steroidal medicine don't use without doctor prescription, बिना डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन को आप लोग इस दवा का इस्तेमाल बिल्कुल भी मत करना। समझ गए? चलिए बात करते हैं कुछ और भी दवाइयों के बारे में। जैसे कि मान लीजिए आपने उनमें से कोई भी मेडिसिन डॉक्टर ने प्रिस्क्राइब कर दिया है, उनमें से कोई भी दवा मान लीजिए गैस्ट्रिक काज करता है, पेट में गैस बन जाता है, एसिडिटी होता है, इरिटेशन होता है, तो उसको ठीक करने के लिए, उसको मेंटेन करने के लिए रेनिटिडिन टैबलेट का इस्तेमाल किया जाता है। रेनिटिडिन टैबलेट एसीलॉक के नाम से ज़्यादातर फेमस होता है, जिनका काम होता है, जिनका यूज होता है, ये गैस को ठीक करते हैं, एसिडिटी को ठीक करते हैं, पेट में इरिटेशन हो रहा है तो उसको भी ये ठीक करने का काम करते हैं। इसमें आप लोगों को एक ट्रिक भी बताए हैं कि गैस्ट्रिक मेडिसिन को याद करने के लिए आपको एक ट्रिक बताए हैं कि अगर किसी भी दवाइयों के लास्ट में टी आई डी आई यानी टिडीन आ जाए या फिर P R A Z O L E prazole आ जाए, तो वो एक प्रकार का गैस्ट्रिक मेडिसिन होता है। पेट में गैस बना हुआ है, पेट में जलन हो रहा है, पेट में दर्द हो रहा है, इरिटेशन हो रहा है, पेट फूला हुआ है, उन सारी चीज़ों को ठीक करने के लिए एंटी गैस्ट्रिक मेडिसिन का इस्तेमाल किया जाता है। और इस तरह की दवाइयों को पहचान हम लोग टिडीन और प्राजोल से करते हैं। आप कहेंगे टिडीन और प्राजोल का एग्जाम्पल दीजिए, तो बिल्कुल देता हूं। जैसे कि रेनिटिडिन, सिमेटिडिन, दोनों के लास्ट में टिडीन आया हुआ है, तो ये एक प्रकार का गैस्ट्रिक मेडिसिन होता है। प्राजोल की बात करें तो जैसे कि पेंटाप्राजोल हो गया, ओमेप्राजोल हो गया, तो दोनों के लास्ट में प्राजोल आ रहा है। तो ये चार्ट अपने कॉपी में आप लोग बना लेना। अगर आप लोग यहीं पर बैठ के वीडियो देख रहे हैं तो छोटा सा कॉपी ले लेना, ये जरूर नाम लिख लेना। टिडीन में रेनिटिडिन, सेमेटिडिन और प्राजोल में पेंटाप्राजोल, ओमेप्राजोल, दोनों में प्राजोल आया हुआ है, जो कि ये भी एक प्रकार का गैस्ट्रिक मेडिसिन होता है, गैस को ठीक करने वाला मेडिसिन होता है। अगर पेट में गैस बना हुआ है, एसिडिटी हुआ है, पेट में इरिटेशन हो रहा है, तो वो सारी चीज़ों को ठीक करने के लिए गैस्ट्रिक मेडिसिन को दिया जाता है। जैसे कि यहाँ पर है रेनिटिडिन टैबलेट, जो कि डेढ़ सौ एम जी का ये टैबलेट है, जो कि ये इंडियन फार्माकोपिया का मेडिसिन है। अब आप कहेंगे ये क्या बता रहा हूँ, तो एक बात और जान लीजिए, अगर किसी भी दवाइयों के नाम के बगल में आईपी लिखा मिल जाए, बीपी लिखा मिल जाए, यूएसपी लिखा मिल जाए, तो इन चीज़ों का क्या मतलब होता है। आईपी का मतलब होता है ये दवा इंडियन फार्माकोपिया का है, बीपी का मतलब होता है ये दवा ब्रिटिश फार्माकोपिया का है, और यूएसपी का मतलब होता है ये दवा यूनाइटेड स्टेट फार्माकोपिया का है। बस ये दवाइयाँ इन्हीं चीज़ों को बताते हैं। आप मेडिकल के छात्र हैं, सोचा थोड़ा सा आप लोगों को ये सारी भी जानकारी दे देता हूँ। तो ये होता है रेनिटिडिन टैबलेट का काम और इनका सारी की सारी नॉलेज। इनका डोज क्या होता है, तो इनका डोज होता है according to the patient condition. दिन भर में दो से तीन बार इसको दिया जाता है। इसको खाना खाने के बाद लिया जाता है और कभी-कभी डॉक्टर लोग इसको प्रिस्क्राइब कर देते हैं, खाना खाने के पहले भी इसको ले सकते हैं। तो इसको खाना खाने के पहले लेना है कि बाद में लेना है, उसका पहचान आप लोग इससे करेंगे। जैसे कि दवाइयों के नाम के बगल में लास्ट में डोज में अगर लिखा गया है ए एम मतलब आफ्टर मील, या फिर बी एम मतलब बिफोर मील, तो अगर आफ्टर मील लिखा गया है तो आप समझ जाना इसको दवा को खाना खाने के बाद खाना है। बिफोर मील लिखा गया है तो इसको देखते ही आप समझ जाएंगे कि खाना खाने के पहले इस दवा को खाना है। I hope आप सभी लोगों को ये भी सारी की सारी बात समझ में आ गया होगा। तो चलिए कुछ और भी दवाइयाँ होती हैं जो कि अगर किसी का गला बैठ जाता है और इन दवाइयों को ठीक कराने के, जैसे मान लीजिए इतनी सारी दवा आपको बताएं, वो दवा खाने से नहीं ठीक होता है, कोई भी असर नहीं होता है, तब आप क्या करेंगे? अगर मान लीजिए इतना दवा आपने खाया नहीं ठीक हुआ, तब उस केसेस में दोस्तों यदि ये दवा से ठीक नहीं होता है तब कुछ टेस्ट कराया जाता है और इस टेस्ट के माध्यम से पता चलता है कि क्या प्रॉब्लम है आखिरकार। जैसे कि टी थ्री टेस्ट कराया जाता है, टी फोर टेस्ट कराया जाता है, टी एस एच टेस्ट कराया जाता है। ये थायराइड का होता है, ये गले में जो थायराइड होता है इसका टेस्ट कराया जाता है। टी एस एच का मतलब होता है थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन्स, समझ गए। तो ये कुछ टेस्ट कराए जाते हैं जिनके माध्यम से आइडेंटिफाई कराया जाता है कि आखिरकार मेन कारण क्या है, गला क्यों बैठा हुआ है, ये दवाइयाँ खाने से क्यों नहीं ठीक हो रहा है, तब इसके लिए टेस्ट कराया जाता है। लेकिन पहले कुछ दवाइयों को दिया जाता है, अगर उससे आराम मिल जाता है तो ये सारी टेस्ट नहीं कराए जाते हैं, समझ गए आप लोग। कुछ और भी टेस्ट कराए जाते हैं, यदि ये दवा से ठीक नहीं होता है तब कुछ टेस्ट कराए जाते हैं, जैसे कि T three, T four, T S H बताएं। उसी के साथ साथ कभी-कभी गैस्ट्रोस्कोपी का टेस्ट कराया जाता है, जो कि हमारे माउथ के रास्ते इस तरीके से डाला जाता है, इसको पाइप की तरह होता है और उसके माध्यम से भी इसको आइडेंटिफाई किया जाता है कि आखिरकार मेन कारण क्या है, क्यों इनका ठीक नहीं हो रहा है, गला क्यों बैठा हुआ है, वो सारी चीज़ों का आइडेंटिफिकेशन किया जाता है इस टेस्ट के माध्यम से भी।
और अगर मान लीजिए कभी-कभी ये दवाइयों से नहीं ठीक होता है तो चेस्ट का एक्सरे भी कराया जाता है। इसके माध्यम से भी आइडेंटिफाई किया जाता है कि आखिरकार क्यों इनका गला बैठा हुआ है, कहीं बहुत ज़्यादा कफ तो नहीं ना जम गया है यहाँ पर, कोई और तो नहीं ना प्रॉब्लम हो गया है। इस केसेस में चेस्ट का भी एक्सरे कराया जाता है जिसके माध्यम से इसका आइडेंटिफिकेशन किया जाता है। समझ गए आप लोग, ये किया जाता है। तो ये सारी की सारी जानकारी होती है, इसके माध्यम से हम लोग ठीक करते हैं कि अगर किसी का गला बैठ जाता है तो क्या-क्या कराया जाता है। चेस्ट का एक्सरे के माध्यम से भी आइडेंटिफाई कर सकते हैं, गैस्ट्रोस्कोपी के माध्यम से आइडेंटिफाई कर सकते हैं क्यों गला बैठा हुआ है, नहीं ठीक हो रहा है, या फिर T three, T four, T S H इन टेस्ट के माध्यम से भी आइडेंटिफिकेशन किया जाता है कि आखिरकार क्यों इनका गला बैठा हुआ है, ठीक नहीं हो रहा है। इसके पहले ये सारी दवाइयों के बारे में बता दिए हैं, जैसे कि रेनिटिडिन हो गया, बी डी से टी डी एस इसको ले सकते हैं। डोज को आपको थोड़ा सा यहाँ पर बता देता हूँ कि जो मेडिसिन का डोज होता है वो हमेशा साठ वर्ड में लिखा जाता है, जैसे कि ओ डी हो गया, बी डी हो गया, टी डी एस हो गया, क्यू I D हो गया। दोस्तों जिन लोगों को ये बात पता है वो लोग वीडियो को भगा देना, ये मत कहने आना कि हमें पता है आप बार बार बताते हैं। बार बार इसलिए बताता हूँ क्योंकि नए नए वीडियो में नए नए छात्र आते हैं और उनके जानकारी के लिए मैं ये सारी बात बताता रहता हूँ कि जिससे हर वीडियो में नए छात्र आते हैं तो सबका एक एक डाउट यहाँ पर क्लियर हो जाए। ये नहीं कि हमारा वो वाला वीडियो देख लीजिए आपको समझ में आ जाएगा, ये वीडियो देख लीजिए आपको समझ में आ जाएगा, नहीं, यहीं पर आपको सब कुछ समझना है। तो ओडी का मतलब होता है दवा को दिन भर में एक बार लेना है, बीडी का मतलब होता है दवा को दिन भर में दो बार लेना है, टीडीएस का मतलब होता है दवा को दिन भर में तीन बार लेना है, और अगर मान लीजिए वहीं पर क्यूआईडी लिखा गया है तो इसका मतलब दवा को दिन भर में चार बार लेना है। तो ये दवाइयों का डोज होता है। आप मेडिकल के प्रैक्टिस करने वाले छात्र हैं तो आप लोगों को पता रहना चाहिए। जैसे कि रेनिटिडिन टैबलेट के बारे में बताएं तो इसको बीडी से टीडीएस ले सकते हैं, तो मतलब एक एक टैबलेट दिन भर में दो से तीन बार ले सकते हैं। तो अगर किसी का गला बैठ जाता है तो उसमें आप लोगों को बताएं रेनिटिडिन टैबलेट के बारे में। फिर आप लोगों को बताएं हैं कि डेक्सोमेथासोन टैबलेट का भी इस्तेमाल किया जाता है, जो कि डेकाडोन के नाम से फेमस होता है, जो कि एक प्रकार का स्टेरॉइडल मेडिसिन होता है, और स्टेरॉइडल मेडिसिन को कभी भी अपने से नहीं इस्तेमाल करना चाहिए विदाउट डॉक्टर प्रिस्क्रिप्शन के। समझ गए, जिनका डोज भी आपको बता दिए कि एक टैबलेट दिन भर में तीन बार लेना है, वो भी खाना खाने के बाद। इसी के साथ साथ आपको बताएं diclofenac, जो कि वोल्टेरान रिटार्ड के नाम से फेमस होता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा यूजफुल एंड पॉपुलर मेडिसिन होता है। गले में बहुत तेजी से दर्द हो रहा है तो उसको ठीक करने के लिए वोल्टेरान रिटार्ड टैबलेट का इस्तेमाल किया जाता है। इसके पहले आप सभी लोगों को मेगापेन टैबलेट के कैप्सूल के बारे में बताएं, जो कि दो चीज़ के कॉम्बिनेशन से मिलकर के बना होता है, एम्पीसिलिन एंड क्लोक्सासिलिन से मिलकर के ये बना हुआ रहता है, जो कि एक प्रकार का एंटीबायोटिक ये मेडिसिन होता है। समझ गए, जो कि बैक्टीरियल इन्फेक्शन को किल करने का काम करते हैं। अगर किसी का गला बैठ जाता है तो गला बैठने पर क्या-क्या लक्षण देखे जाते हैं ये भी आपको बता दिए हैं। खाना खाने में दिक्कत होगा, खाना खाने को खाना को निगलने में दिक्कत होगा, गले में गांठ जैसा फील होगा, कफ बहुत ज़्यादा बन जाएगा, सांस लेने में दिक्कत होगा, गले में दर्द होगा, सांस लेने में, बोलने में बहुत ज़्यादा दिक्कत होगा। ये सारे के सारे प्रॉब्लम होते हैं, ये सारे के सारे लक्षण देखे जाते हैं अगर किसी का गला बैठ जाता है।
समझ गए? इसके पहले आपको बताएं कि अगर किसी का गला बैठ जाता है तो क्या कारण होते हैं गला बैठने का। कारण भी आपको बता दिए हैं, सर्दी जुकाम के कारण हो सकता है, तीखा चीज़ खाए हैं, मसालेदार चीज़ खाए हैं, स्पाइसी फूड जिसको बोलते हैं, इसकी वजह से भी गला बैठ सकता है। जो लोग तेज़ बोलते हैं बहुत ज़्यादा, उसकी वजह से भी गला बैठ जाता है। न्यूरो फैक्टर के कारण, हैवी स्मोकिंग, बहुत ज़्यादा स्मोकिंग कर रहे हैं या फिर बहुत ज़्यादा ठंडा चीज़ पी लिए हैं तो उस केसेस में गला बैठ जाता है, ये कारण होते हैं। दोस्तों अगर किसी का गला बैठ जाता है तो ये गला बैठना क्या होता है? गला बैठना एक ऐसा कंडीशन होता है जिसमें हमारा आवाज़ बदल जाता है, आवाज़ का पिच बदल जाता है, आवाज़ की क्वालिटी बदल जाता है, आवाज़ हमारा जो नॉर्मल कंडीशन में बोलते हैं वो साउंड एकदम कमज़ोर हो जाता है और बहुत धीरे धीरे हम बोलते हैं, आवाज़ एकदम कमज़ोर हो जाएगा। समझ गए? एकदम आवाज़ धीरे धीरे करके निकलेगा। ये सारे चीज़ होते हैं जिसको हम लोग हार्शनेस ऑफ वॉइस बोलते हैं। अब दोस्तों एक बात और सुनते हुए जाइए कि अगर आप लोगों को जितनी बात अभी तक बताए हैं, अगर आप लोगों को सारी की सारी बात समझ में आया हो तो बस आपको एक काम करना है कि वीडियो को एक लाइक कर देना और कमेंट बॉक्स में आकर के अपना फीडबैक सभी लोग ज़रूर देना कि आपको वीडियो समझ में आया कि नहीं समझ में आया, क्योंकि आप फीडबैक अपना देते हैं तो इससे हमें थोड़ा सा अच्छा लगता है कि हाँ आप सभी लोगों को समझ में आया, नहीं समझ में आएगा वो भी बताइएगा, तो अगले वीडियो में और भी बेहतरीन समझाने की कोशिश करूंगा। क्योंकि अगर मान लीजिए मैं आप लोगों के लिए वीडियो बनाता हूं और आप टाइम निकाल करके हमारे वीडियो को देखने आते हैं और आपको समझ में ही नहीं आता है तो क्या मेरा वीडियो बनाना सही हुआ? बेकार है। तो आपको समझ में आना चाहिए और वही समझ में आया कि नहीं समझ में आया आप लोग कमेंट बॉक्स में जब अपना फीडबैक देंगे तभी ना हमें पता चलेगा। तो इसीलिए मैं बार बार कहता हूं आप लोगों को कि कमेंट बॉक्स में जरूर अपना बात बताते रहिए। दोस्तों अगर आप लोग हमसे इंस्टाग्राम में जुड़ना चाहते हैं तो जुड़ सकते हैं, सर्च करेंगे सपोर्टिंग ऑफ Pharmacy, S O P नहीं पूरे चैनल का जो नाम है सपोर्टिंग ऑफ Pharmacy, सर्च कर लेना, वहाँ पे आपको मिल जाएगा। वहाँ पर भी आप हमें जुड़ सकते हैं, वहाँ पर भी कुछ मेडिसिन का नॉलेज वहाँ पे आपको प्रोवाइड करना स्टार्ट कर दिया हूँ। तो जो लोग जुड़ना चाहते हैं वहाँ पर भी जुड़ के, और बहुत ही कम समय में वहाँ पर भी बहुत सारे नॉलेज प्रोवाइड होते हैं, तो ज़रूर आप लोग वहाँ पर जुड़िए और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के पास शेयर करिए। तो चलिए दोस्तों आज का वीडियो आप सभी लोगों का यहीं पर होता है complete. Thanks for watching my video, like comment share and subscribe this channel.